नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं आपका चैनल स्मार्ट टेलीकॉम दोस्तों आज मैं आपको बता दू की M.I.E. के । होनों का आज हम बताएंगे बेसिए के वारे में दोस्तों तो मैं आज आपको थोड़ा बेसिए में से एलेंट वह मैं उन læंग के निलेता जानते हैं वो वीडियो को स्केप कर सकते हैं ठीक है दोस्तों और जो नए हैं तो बिल्कुल वीडियो को लाज तक देखें क्योंकि हम उनके लिए यह बता रहे हैं कि आप आप जैसे MI के फोन मैं अभी MI का लेकर चल रहा हूं दोस्तों तो MI के फोनों में क्या होता है बेस्बेंड चला जाता है तो आपको क्या ना क्या है हम सारा step by step आपको बताते हैं follow करना बताएंगे आपको कहां से क्या करना है ठीक है तो हम चलिए दोस्तों मैं आपको सारा चीज बता देता हूं कि कहां से आपको क्या करना है बेजबंड के लिए बेजबंड रिपेयर दोस्टो मैं आपको पहले बता दू बेसबंडtransl हम करेंगे और जिसका बेजमेंडन चला जाता है बेजबंडन फोलवर की फाइल होती है सबसके पहले बताँँ अगर MIO के फोनों में नेटक नहीं आ रहाया तो सबसे पहले आप जाकर उसका बेजबेंड चेक करिए कि उसका भी इस्वैंड आ रहा है की नहीं तो सबसे पहले आपको up को फोन में डियागनेस्टिक पोर्ट पे होता है बेजबेंड डियागनेस्टिक पोर्ट तो मैं दोस्तों आपको उता दूँ डियागनेस्टिक पोर्ट से ही आपका बेजबेंड रिपेर होगा मैं आपको पहले बता दूँ तो दोस्तों मैं आपको दिखा दूँ कि डियागने की देखिए कालकंई के क्यों मैं कॉलकंव दोनों आते हैं तो इनेबर नेंगों रहाद है तो पहला यह देखेवी आपको आप ऑप्षन आफ इनेवल डाइग्नेस्टिक पोड ठीक है तो दोस्तो आप बिल्ट पे जाएंगे फिर आपको को बंगे जाना में डेडलरपर option करना है कौनसे दोस्तों डेडलरपर option आपको कि पहला होता है आपको developer setting में जाकर करके आपको developer option को on करना है दोस्तों मैं बता दू फिर आपको developer option में जा कि USB debugging को enable करना है इससे आपका debugging on हो जाएगा diagnostic port जो है वो आपका on हो जाएगा तो दोस्तों आप दूसरा तरीका miracle से भी diagnostic port on कर सकते हैं ठीक है आप callcom में जाना है repair में जाना है फिर उसके बाद आपको वही model लेना है पहले तो callcom method फिर आपको port 9 port लेना है फिर आपका enable diagnostic port कर सकते हैं आपका दोस्तों मैं बता दूं तीसा तरीका आप UMT से भी QC fire से भी कर सकते हैं MI के फोनों में enable diagnostic port ठीक है तो पहला तरीका ज्यादा तो दोस्तों मैं बता दूं आपको पहला तो आपको settings जाके MIUI में जाकर के आपका यहीं से diagnostic port on हो जाएगा अगर नहीं होता है तो आपको यह सारे setup को follow करना है चलिए तो मैं आपको बता दूं इसके code भी होते है diagnostic port on करने के लिए code भी होता है तो मैं आपको बता दूं उपो का diagnostic port on करने के लिए आपको star has801 has आपको यह दवाना है इससे आपका diagnostic port on हो जाएगा ठीक है दोस्तों आप setting में जाके debugging usb debugging usb debug को on कर दीजे फिर भी आपका diagnostic port on हो जाएगा और मैं बता दूं आपका उपो के लिए star has801 has आप इसमें डायल करेंगे तो आपका diagnostic port on हो जाएगा मैं बता दूं वीवो वीवो का diagnostic port वीवो का diagnostic port है star has55 is head आप यह code डालेंगे तो आपका फिर भी diagnostic port on हो जाएगा तो मैं आपको पता दूं दोस्तों आज हमारा MI MI के बारे में हम बात कर रहे हैं MI के फोनो कोड आपका baseband repair करने की हम बात करने हैं दोस्तों तो हम आपको पता देए यह आपको देखे star has13491 has star has star यह आपका diagnostic port पे ही work करेगा मैं आपको उता दूं बेस्पेंट डिपेर आपका diagnostic port पे ही होगा इसलिए आपको यह code आपको उसमें डायल करना है अगर usb debugging आप setting में जाके developer में जाके वह on नहीं होता है तो आप यहां सवान कर सकते हैं दोस्तों तो हमने सबसे main motive आपको यह फ्रेसर के लिए वीडियो बनाया है हमने यह जो उनको पता है वह बिलकुली वीडियो को skip कर सकते हैं और मैं आपको बता दूं यह आपका मोटो का है मोटो का diagnostic port has 3424 has तो दोस्तों यह था हमारा diagnostic port on करने का क्योंकि हम आपको बता दें पहले बता दें आपको कि यह diagnostic port पे ही work करेगा diagnostic port में ही आपका यह work करेगा आप इसमें क्यूटी लोडर 9008 कॉलकम port ideal mode पे आप नहीं कर सकते हैं आप इसको रिपेर करना है तो आपको diagnostic mode पे ही आपको रिपेर करना होगा तो चलिए अब आपने diagnostic port को चान लिया अब मैं आपको बता दूं दोस्तों कि कि इसमें आपको QCN file जिस MI phone या Redmi phone की Baseband चली गई है उसकी QCN की फाइल होती है QCN फाइल Baseband Network की फाइल होती है मैं आपको बता दूं फिर से repeat कर दूं QCN एक Baseband Network की फाइल होती है तो उसको आपको QCN file आपको चाहिए तो QCN file तो मैं दोस्तों आपको यह भी बता दूं कि आप QCN file कहां से download करना है आपको Google में जाना है लिखना है MI QCN file QCN file क्या लिखना है है दोस्तों MI QCN file यह आपको MI QCN file लिखना है तो इसमें लिखा सामी रिपेर क्यूसें फाइल 100% tested download आपको यहां पर जाना है तोड़ा सा network problem चल रहा है कोई बात नहीं दोस्तों आप ये वीडियो लाश्ट देखें जिससे कि आप इसको रिपेर कर पाएंगे सामी QCN file यह एक बेस्बैंट तो देखें दोस्तों यहां पर बहुत सारी QCN file आ गई आप QCN file मिलती है ठीक है आप QCN file नहीं मिलती है तो आप QCN file बना भी सकते हैं आपको नेट में गूगल में यूटूब से जहां से भी QCN file मिले उस model की जिस model की हमारी की बेस्बैंट गई हुई है आप उसका नोट 4, Redmi Note 4, MI, Redmi 1S इस आपकी QCN file है आप यह QCN file देंगे तो उनका बेस्बैंट रिपेर हो जाएगा क्योंकि बिना QCN file के आप बेस्बैंट रिपेर नहीं कर सकते ठीक है दोस्तों तो मैं आपको बता दूँ अब जैसे suppose मैं ले लियाफायर है यह आपका Google Drive है एक आपका Mega है तो हम इसमें ले लेते हैं Redmi Note 3 का जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और मैं आपको यहां पर दिखा तो यह डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है डाउनलोडिंग हमारी हो भी एक ँए पटैक कीजनलोड लिख लेते हैं यह देखेतों हमारी वह किसेंड फाइल आ गई अगर प्शैन फाइल आपको नहीं मिलती है तो अप क्यूसें फाइल बना भी सकते हैं उसके लिए दोस्तों आपको मेहनत करने पड़ेगी उसके लिए आपको ऐससे टेलिकॉम जॉइन करना पड़ेगा और यह से टेलिकॉम जॉइन करिए यहां पे शॉप्टर हर्डवेर इमें सी और दोस्तों मैं आगे चलके और भी अपडेट होने वाले हैं आइफोन तक का मतलब फुल कोर्स हम यहां पर कराते हैं और मैं आपको बता दूँ ठीक है तो अभी से स्ट करेंगे यह हमारा क्यूसें फाइल यह हमारी क्यूसें यह हमारी नेट्वक की फाइल हो गई दोस्तों मैं बता दूँ यह हमारा नेट्वक की फाइल हो गई है आप एक क्यूसें फाइल से आप जिस मॉडल का क्यूसें चाहिए आप उस मॉडल का क्यूसें बना सकते हैं यह प्रॉपर रेड्मी नोट 3 का क्यूषन है आप जो भी रेड्मी नोट 3 का क्यूषन आएगा आप उसे ये फाइल दे सकते हैं ने तो आप फ्लेस फाइल डारेक्ट फॉर्मवेर से फ्लेस कर दो आपका बेस्मेंड आ जाएगा चलिए तो अब इसे हमने क्यूषन फाइल ले Korea repair करेंगे तो हमने इसको यह क्योपील क्यूफील या फिर क्यूपीर स्टी टूल इसे बोलते है तो हमने इसे खूल लिए ऑब इसे करना क्या है आपको मैं बता दू आब कोछ भी नहीं है अब इसे आपको जाना है टूल में जाना है रहा है यह तो एक टैब खुल जाएगा उससे पहले दोस्तों में आपको बता दूंसे पहले आपको पूर्ट बनाना है यहां पर लिखा है नो पॉर्ट अबिलेबल उससे पहले आपको पूर्ट बनाना है तो पूर्ट आपका डागनेस्टिक पूर्ट चाहिए तो डागनेस्टिक इसे बाद आपको काम करना है फिर आपको टूल में जाना है क्यूसिन बैकप में जाना है फिर आपको फाइल देनी है जो कि हमने क्यूसिन की फाइल लोड करके रखी हुई है आप क्यूसिन की फाइल बना भी सकते हैं और आप क्यूसिन की फाइल रेड्राइट कर सकते हैं तो अब इसमें हम ब्राउस पे जाएंगे ब्राउस के जाने को बाद जहां हमने जो फाइल को रखी थी तो दोस्तों मैं अब आपको करना कुछ नहीं है अब आपको केवल और केवल रिज्टोर क्यूसिन करना है डानेसटिक पॉट होने के बाद जैसे डानेस्टिक फॉट होगा अब क्यवल और क्यूपर कुपरल के एसें कर दीज YOU आपका बीस बैंड आ तो यह आपको State सबस्क्राइब करना ना भूलें यह वीडियो मैंने सुरू में बताया था फ्रेसर के लिए है जो कि हमारे इंसिटूट में ऐसे टेलिकॉम में सीखने आते हैं हम उन्हें एक बैक अप सपोर्ट सब कुछ देते हैं और जैसे कि जो भी नया अपडेट आता है हम उन्हें देते रहते हैं तो आपको वीडियो अगर आप अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले बस आपका यहां पर लाइस्ट प्रोसीजर यही था आपको डियागनेस्टिक पोर्ट पर सेलेट करना था और रिस्टोर के उसे और छोटा सा अपडेट मैं बता दूं आप यहां से किसी भी फोन का क्य सब्सक्राइब करना होगा चली ठीक है दोस्तों तो आप पोई वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना पूले